Hello friends, welcome back to my channel Deep_Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है दीदी कहानी के कथ्य की विशेषताओं पर अपने विचार जाहिर कीजिए। आज के वीडियो में हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। एम टी वासुदेवन नायर की दीदी कहानी उनके हिंदी में अनुदित अंधेरे की आत्मा संग्रह में संकलित है। कहानी को पाँच छः साल के बच्चे अप्पू के विचारों के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है, जिसके कारण भाषा एवं पात्रों के चरित्र चित्रण में सहजता एवं सरलता दृष्टिगोचर होती है। कहानी के पात्रों का चित्रण भी अप्पू के दृष्टिकोण से किया गया है। चाहे अप्पू के मामा और दलाल शंकर नायर का संबंध अप्रत्यक्ष है। मालू अप्पू की माँ है, जिसे वह दीदी पुकारता है, क्योंकि उसे माँ को दीदी पुकारना सिखाया गया है, क्योंकि अप्पू मालू की नाजायज संतान है। मालू का भाई कुमारन उसकी गलती के कारण घर में पैर ना रखने का प्रण लेकर चला जाता है। पाँच साल बीत जाने के बाद भी वह घर के फाटक तक ही आकर माँ का हाल चाल पूछता है। वह बहन की गलती के लिए माँ को दोषी मानता है। कहानी की शुरुआत दीदी के रोने के बयान से होती है। अप्पू सोचता है कि शायद नानी के डांटने के कारण दीदी रो रही है। नानी उसे भी डांटती है, लेकिन अप्पू को रोने की जगह नानी पर गुस्सा आता है। वह यह भी सोचता है कि दीदी नानी की डांट फटकार क्यों सहती है, लेकिन बच्चा होने के कारण वह असली कारण समझ नहीं पाता।
नाजायज संतान होने की वजह से नानी का अप्पू के प्रति लगाव कम है, इसलिए वह बात बात पर उसे डांटती है। मालू अप्पू को बात बात पर डांटने की माँ से शिकायत करती है तो माँ उल्टे मालू को डांटती है और उसके गलत कार्य का हवाला देती है। माँ बेटी की अनबन के कारण अप्पू नानी को चाहता तक नहीं है, उसे सिर्फ दीदी चाहिए। अप्पू का स्कूल का दोस्त बताता है कि उसकी दीदी उसकी माँ है, तो दोनों के बीच झगड़ा होता है। स्कूल से लौटते अप्पू सोचता है, दीदी माँ कैसे हो सकती है। वह देखता है कि माँ दीदी के साथ कितना बुरा व्यवहार करती है, इसलिए उसे माँ बिल्कुल नहीं चाहिए। दीदी के साथ ही अप्पू सोता है। दीदी उसे कहानियाँ सुनाती है, लेकिन एक रात दीदी कहानी नहीं सुनाती, केवल यह पूछती है कि क्या वह बड़ा होकर दीदी का ख्याल रखेगा। अप्पू सिर्फ हामी भरता है। उसे लगता है कि दो तीन दिनों से दीदी की तबीयत खराब है। वह चुपचाप अप्पू को नहलाती है, खिलाती व बाल संवारती है। यह सब करते उसके चेहरे की ओर ताकती भी रहती है। दरअसल नानी दीदी की शादी कराना चाहती थी। उसने दलाल शंकर नायर को मदद से रिश्ता तय किया था, जिसमें अप्पू से जुड़ी बात लड़के वालों से छिपाई गई थी। अप्पू ने इन सब की बातें सुनी थी, लेकिन उसे कुछ भी समझ में नहीं आया था। एक दिन स्कूल से लौटने पर अप्पू को विशेष अवसर पर बनने वाला मीठा पकवान मिलता है। दोस्त चक्कन से अप्पू को पता चलता है कि घर में मेहमान आए थे, पहाड़ी प्रदेश वायनाडु से दीदी को देखने कोई आया था। शंकर नायर ने नानी को बताया कि उसके पास सरकार से मिली चार एकड़ जमीन है। इस घटना के बाद एक दिन सुबह दीदी ने अप्पू को जगाया, नहलाया, मार भात पिलाया, कपड़े पहनाए और सारी सलाहें देती है। फिर अप्पू को छाती से लगाकर टूटी आवाज में पुकारती है, मेरे बेटे।
फिर रुद्ध कंठ से अप्पू से कहती है, बेटे मुझे एक दफ़ा माँ कहकर पुकार। वह दीदी से पूछता है, दीदी कैसे माँ होगी? दीदी जवाब नहीं देती। वह उसे स्कूल भेज देती है। अप्पू देखता है कि दरवाजे के सहारे खड़ी दीदी उसे एक टक देख रही है। शाम को स्कूल से लौटने पर अप्पू दीदी को पुकारता है, लेकिन नानी ही जवाब देती है। नानी उसे तसल्ली देती है कि दीदी आ जाएगी और अप्पू के लिए गेंद भी लाएगी। अप्पू को गुस्सा आ रहा था कि उसे साथ लिए बिना और बोले बिना दीदी क्यों गई। अप्पू सोचता है कि यदि दीदी रबड़ की गेंद लाकर देगी तो वह दूर फेंक देगा। फिर ख्याल आता है, अगर गेंद और मिठाई दोनों लाई तो क्या करना चाहिए। वह असमंजस में पड़ जाता है। दीदी के बिना बताए जाने से वह दीदी से थोड़ा नाराज़ है, लेकिन उम्मीद है अवश्य दीदी जल्दी लौट आएगी। कहानीकार ने यहाँ बच्चे के दिल की निरीहता को गहराई से दर्ज करते हुए और उसकी बाल मानसिकता को संवेदनशील ढंग से उजागर कर कहानी समाप्त की है। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यही खत्म होता है, जिसमें हमने जाना दीदी कहानी के कथ्य की विशिष्टताओं के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.